Good morning students. Today we are going to read poem first, The Ant and the Cricket. ये जो पोएम है वो एक क्रिकेट और एक आंट के बारे में है। एक जो क्रिकेट है उसको झिंगुर कहते हैं। एक बार एक मूर्ख झिंगुर होता है, क्रिकेट होता है, और जब गर्मी के दिन होते हैं, सुहावने होते हैं दिन बसंत ऋतु के, तो वो उनको ऐसे ही गुजार देता है। कठिन समय में जैसे जब ज़रूरत होती है किसी सामान की, तो उस कठिन समय के लिए उसने कुछ भी बचा के नहीं रखा। फिर उसके बाद सर्दियाँ आ जाती है, जो ज़मीन है वो बर्फ़ से ढक जाती है। झिंगुर के पास खाने के लिए कुछ नहीं है तो वो भूखा मरने लगता है। उसको विश्वास था कि भोजन के बिना वह भूख से मर जाएगा। फिर वह एक चींटी के पास जाता है, आंट के पास जाता है और उससे एक मुट्ठी भर अनाज उधार लेने की प्रार्थना करता है और वो उसको वचन देता है कि वो इस अनाज को अगले दिन वापस लौटा देगा। तो जो चींटी थी वो थोड़ी कंजूस थी और बुद्धिमान भी थी। उसने कहा कि चींटियाँ जो है वो ना तो उधार लेती हैं और ना देती हैं। और फिर चींटी ने उससे पूछा कि उसने क्या सर्दियों के लिए कुछ बचा के नहीं रखा? तो क्रिकेट ने उत्तर दिया कि मौसम जो है वो बड़ा सुहावना था और उस मौसम को देखकर वो दिन रात गाता रहता था। तो ये सुनकर चींटी ने उससे कहा कि जाओ, अब सर्दियों में तुम नाच के गुजारो। और ये कहते हुए उसने अपना दरवाज़ा बंद कर दिया और झिंगुर को बाहर निकाल दिया। अब ये जो स्टोरी है, ये एक तरह से उस, उन ह्यूमन बींग्स के ऊपर भी एक व्यंग है जो बिना काम किए ही बैठे रहते हैं और टाइम आने पर जब उनको ज़रूरत पड़ती है तो वो दूसरों के पास जाते हैं। तो यही इसमें एक मोरल आइडिया है हमारे लिए। Let us start the poem. A fable is a story. Fable जो है वो एक ऐसी कहानी है often with animals as characters, जिसके अंदर जो कैरेक्टर्स होते हैं, जो पात्र होते हैं कहानी के, वो एनिमल्स होते हैं, यानी कि जानवर जो है वो एक आदमी की तरह भूमिका निभाते हैं, उसको फेबल कहते हैं। दैट कन्वेज अ मोरल, जो हमें एक सीख देते हैं, एक शिक्षा देते हैं। This poem about an ant and a cricket contains an idea of far reaching significance. और ये जो कविता है वो एक आंट के बारे में, चींटी के बारे में और एक झिंगुर के बारे में है। Contains an idea of far reaching significance, जिसके अंदर बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण विचार है, एक शिक्षा है which is as true of a four legged cricket as of a two legged one जो कि चार टांगों वाले क्रिकेट के लिए भी उतनी ही सच है जितनी कि दो टांगों वाले क्रिकेट के लिए या झिंगुर के लिए। यहाँ पे टू लेग्ड वन जो है, वो पोएट इशारा कर रहा है ह्यूमन बीइंग की तरफ़, एक मनुष्य की तरफ़ इशारा करता है कि वो जैसे क्रिकेट के लिए कुछ शिक्षा देती है, वैसे ही वो ह्यूमन बीइंग को भी ये जो पोएम है वो शिक्षा देती है। Surely you have seen a cricket that has two legs और आपने कोई ना कोई ऐसा क्रिकेट देखा होगा। यहाँ जो पोएट का इशारा है, यहाँ भी एक ह्यूमन बीइंग की तरफ़ है जिसकी टू लेग्स होती हैं, कि आपने भी कोई ना कोई ऐसा क्रिकेट देखा होगा जिसकी दो टांगे होती है that has two legs a silly young cricket यानी कि एक सिली मीन्स मूर्ख, एक मूर्ख छोटा सा झिंगुर accustomed to sing accustomed means used to used to यानी कि उसको आदत थी, आदि था वो गाने का। Accustomed to sing through the warm sunny months of gay summer and spring वह वार्म मतलब गर्म सनी मंथ्स धूप खिले हुए महीने of gay summer and spring gay का मतलब हैप्पी खुशनुमा, सुहावना। समर गर्मी की ऋतु एंड स्प्रिंग बसंत ऋतु। सुहावनी गर्मी और बसंत की ऋतु में जो गर्मी के महीने थे और धूप वाले महीने थे, उनमें उसने अपना टाइम गा के बिता दिया, यानी कि उस टाइम तो वो गाता रहा। Began to complain began to complain यानी कि उसने शिकायत करनी शुरू कर दी व्हेन ही फाउंड दैट जब उसने ये पाया एट होम कि उसके घर पर his cupboard was empty उसकी जो कबर्ड थी, उसकी जो अलमीरा थी, वो खाली थी एंड विंटर वॉज़ कम और अब जो सर्दी है वो आ गई थी। यानी कि उसने अब पहले तो वो गाता रहा, जो सुहावने अच्छे दिन थे जिसमें वो काम कर सकता था, उनमें तो वो गाता रहा, उसने कोई काम नहीं किया, कोई कुछ भी बचा के नहीं रखा सर्दियों के लिए। Began to complain when he found that और जब उसने ये पाया कि उसके घर पे उसकी कबर्ड वो एम्पटी उसकी कबर्ड जो है वो खाली थी और विंटर आ गई थी तो उसने कंप्लेन करनी शुरू कर दी, शिकायत करनी शुरू कर दी। Not a crumb to be found on the snow covered ground crumb यानी कि पीस ऑफ़ ब्रेड रोटी का एक छोटा सा टुकड़ा नोट टू बी फाउंड वो भी उसको नहीं मिला। On the snow covered ground बर्फ़ से ढके हुए ग्राउंड पे, ज़मीन पे उसको एक रोटी का छोटा टुकड़ा भी नहीं मिला। Not a flower could he see ना ही कोई वो फूल देख सकता था। Not a leaf on a tree और ना ही पेड़ पर कोई पत्ता उसको दिख सकता था। यानी कि ये एक ऐसा मौसम आ गया सर्दी का, जिसमें जो ग्राउंड था, वो सारा कवर था, बर्फ़ से ढका हुआ था और ऐसे मौसम में पेड़ों के ऊपर फूल या कोई भी पत्ता उसको दिखाई नहीं दिया। ओहो what will become says the cricket of me says the cricket यानी कि उस झिंगुर ने कहा या झिंगुर कहता है what will become of me मेरा अब क्या होगा? मेरे साथ अब क्या होगा? क्या बनेगा मेरा? At last by starvation and famine made bold all dripping with wet and all trembling with cold away he set off to a miserly ant to see if to keep him alive he would grant him shelter from rain and a mouthful of grain. At last यानी कि अंत में by starvation and famine starvation means भूख, और फेमाइन का मतलब होता है अकाल, यानी कि भूख से और अकाल से, इन दोनों चीज़ों ने उसको बोल्ड बना दिया, थोड़ा सा उसके अंदर हिम्मत भर दी कि वो साहस करे, बाहर जाए। ऑल ड्रिपिंग विद वेट ठंड से यानी कि गीला हो गया वो और टपकते हुए dripping and all trembling with cold और ठंड से कांपते हुए अवे ही सेट ऑफ़ वह निकल पड़ा to a miserly ant miserly मतलब कंजूस कंजूस आंट के पास चल पड़ा। टू सी ये देखने के लिए इफ़ कि टू कीप हिम अलाइव कि उसको जीवित रखने के लिए या उसका जीवित रहने के लिए he would grant him grant means देना he would grant him shelter from rain कि क्या वो उसको फ्रॉम रेन बारिश से, क्या वो बारिश से उसको शेल्टर देगी, क्या उसको वो आश्रय देगी and a mouthful of grain और माउथफुल का मतलब पेट भर, यानी कि थोड़ा सा, मुट्ठी भर। अ माउथफुल ऑफ़ ग्रेन या फिर यानी कि अनाज, इतना अनाज देगी कि उसका पेट भर जाए। अब यानी कि वो चींटी के पास चला गया और जो चींटी थी वो कंजूस थी थोड़ी तो वो ये देखना चाहता था कि क्या वो उसको ठंड से बचाएगी, बारिश से बचाएगी और उसको अनाज देगी। He wished only to borrow borrow मतलब उधार लेना, और वो तो केवल उधार लेना चाहता था। He would repay it tomorrow और उसने ये भी कहा आंट से कि वो इसको कल रिपे कर देगा। रिपे मतलब वापस लौटा देगा। If not he must die of starvation and sorrow if not अगर चींटी ने उसको नहीं दिया ही मस्ट डाई तो वो अवश्य ही मर जाएगा ऑफ़ स्टारवेशन एंड सोरो भूख से और सोरो मतलब उदासी से। तो अगर चींटी ने उसको उधार नहीं दिया तो वो भूख और उदासी से मर जाएगा, ज़रूर ही मर जाएगा।
Now come to next page says the ant to the cricket अब जो आंट है वो क्रिकेट को कहती है I am your servant and friend कि मैं तो तुम्हारी सेवक हूँ और तुम्हारी फ्रेंड हूँ। But we ants never borrow we ants never lend पर आगे वो कहती है कि वी आंट्स यानी कि हम जो चींटियाँ हैं नेवर बोरो वो कभी भी उधार नहीं देती, उधार नहीं लेती we we ants never lend और हम जो चींटियाँ हैं वो कभी भी उधार नहीं देती। बोरो मतलब उधार लेना और लैंड मीन्स उधार देना, यानी कि ना तो हम उधार देते और ना ही हम उधार लेते। But tell me dear cricket और फिर आगे उसको कहती है क्रिकेट को, यानी कि झिंगुर को, कि डियर क्रिकेट मुझे ये बताओ did you lay nothing by when the weather was warm did you lay lay nothing by means कुछ बचाना, कि क्या तुमने कुछ नहीं बचाया? When the weather was warm जब वेदर वार्म था, गर्म था, मौसम जब गर्म था तो तुमने कुछ नहीं बचाया उस time quoth the cricket not I quoth means said said यानी कि कहा। क्रिकेट ने कहा नोट आई यानी कि मैंने कुछ नहीं बचाया। My heart was so light आगे फिर आंसर देता है कि उसने क्यों नहीं बचाया। My heart यानी कि मेरा जो दिल था वो सो लाइट वो इतना खुश हो गया था that I sang day and night कि मैंने दिन और रात गाया। उस इतने अच्छे मौसम को देखकर मैं इतना खुश हुआ my heart was so light मेरा जो दिल था वो इतना खुश हुआ that I sang day and night कि मैं पूरी दिन और रात गाता रहा। For all nature for means क्योंकि ऑल नेचर लुक्ड गे क्योंकि सारी जो नेचर थी, प्रकृति थी, गे का मतलब हैप्पी खुश, वो मुझे बिल्कुल खुश दिखाई दी। सारी प्रकृति मुझे खुश दिखाई दे रही थी, इसलिए मैं दिन रात गाता रहा। You sang sir you say फिर दोबारा से जो आंट है वो कहती है, सर श्रीमान यू से आप ये कहते हो यू सैंग कि आपने गाया, कि आप सिर्फ़ गाते ही रहे, आप ये कहते हो? गो then तब तो आप जाओ सेज द आंट आंट ने कहा and dance the winter away और जब तक विंटर जाती हैं, यानी कि जब तक सर्दियाँ जाती हैं, तब तक डांस करो। यानी कि पहले तो आपने गाया जब अच्छे दिन थे, और अब सर्दियों में अब जाओ यहाँ से और डांस करो अब, नाचो। दस एंडिंग इस प्रकार अंत में ही hastily lifted the wicket wicket होता है छोटा डोर, छोटा दरवाज़ा।
He hastily lifted the wicket उसने हेस्टिली मीन्स जल्दी से लिफ्ट होता है उठाना। जल्दी से अपना छोटा दरवाज़ा उठाया and out of the door और दरवाजे से बाहर turn the poor little cricket उस बेचारे छोटे से क्रिकेट को बाहर कर दिया, दरवाजे से बाहर भेज दिया। Folks folks means people people यानी कि लोग। कॉल दिस अ फेबल लोग इस कविता की जो कहानी है उसको फेबल कहते हैं, यानी कि ऐसी स्टोरी जिसके अंदर जो कैरेक्टर्स होते हैं वो जानवर होते हैं। तो लोग इसको फेबल कहते हैं। I will warrant it true पर मैं तो इसको सही साबित करता हूँ। Some crickets have four legs कुछ झिंगुर जो होते हैं उनकी चार टांगे होती हैं एंड सम हैव टू और कुछ ऐसे होते हैं क्रिकेट जिसकी दो टांगे होती हैं। यहाँ भी ये जो लास्ट लाइन है एंड सम हैव टू यहाँ भी ह्यूमन बीइंग की तरफ़ इशारा किया गया है कि कुछ ऐसे ह्यूमन बींग्स भी होते हैं जो अपने जब टाइम होता है काम करने का तब वो काम नहीं करते और जब उनको ज़रूरत होती है तो वो दूसरों के पास बोरो करने जाते हैं, यानी कि पैसा उधार लेने जाते हैं या कुछ भी सामान उधार लेने जाते हैं। तो यहाँ पे एक तरह से ये व्यंग भी किया गया है उन ह्यूमन बींग्स बींग्स के ऊपर हु हैव टू लेग्स. तो ये जो पोयम है it is adopted it is adapted from Aesop's fables यानी कि अडेप्ट की गई है, ली गई है, एक सीरीज है एसोप्स फेबल्स, उस सीरीज में से ये पोएम ली गई है। Now I am giving some word meanings from this poem. First is fable, crumb, famine, folks, gay, lay nothing by, quoth, starvation, set off, tremble, warrant. Now these are some textual questions and you will try to write the answer of these questions. Question number first, the cricket says, Oh, what will become of me? यानी कि झिंगुर कहता है कि अब मेरा क्या बनेगा। When does he say it? वह इसको कब कहता है एंड वाई, और क्यों कहता है। Question number second, find in the poem the lines that mean the same as neither a borrower nor a lender be. आपको इस कविता में से ये जो लाइन है neither a borrower nor a lender be, ये शेक्सपियर की एक लाइन है उनके द्वारा लिखी हुई। तो आपको ऐसी सेम लाइन पोएम में से ढूंढनी है, फाइंड आउट करनी है जिसका मीनिंग इस लाइन से मैच करता हो। Second part of second question, what is your opinion of the ants principle? चींटी का जो सिद्धांत था, चींटी के सिद्धांत पर आपका क्या विचार है, आपका क्या ओपिनियन है? Question number third, the ant tells the cricket to dance the winter away. यानी कि जो चींटी है वो झिंगुर को कहती है कि सर्दियां नाच कर गुजारो। Do you think the word dance is appropriate here? और क्या आप ये समझते हो कि जो डांस शब्द यूज किया है आंट ने वो यहाँ पे सही है? If so Y? अगर ये सही है तो क्यों है? Question number four, which lines in the poem the ant and the cricket express the poet's comment? यानी कि कविता में कौन सी ऐसी लाइन है जो कवि के कमेंट को कन्वे करती है या एक्सप्रेस करती है? रीड देम अलाउड, उनको आपको एक बार लाउडली पढ़ना है। Second part of question number four, write the comment in your own words. और पोएट ने जो कमेंट किया है उस कमेंट को आप अपने शब्दों में लिखो। So you have to learn and write word meanings and you have to find out the answer of textual questions. Thank you.